हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है आपको गवर्नमेंट एग्ज़ाम की preparation करवा रहे हैं, मैकेनिकल कोर और उसकी जो अलाइड ब्रांचेज़ हैं उसके जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो है हम मैकेनिकल के जो कोर सब्जेक्ट्स हैं उनकी हम प्रिपरेशंस करवा रहे हैं, टेक्निकल सब्जेक्ट्स की, जो कि आपके जितने भी गवर्नमेंट के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उसमें जो टेक्निकल का जो उनका पेपर होता है उससे रिलेटेड हम अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबकी जो प्रिपरेशंस करवा रहे हैं, जिसमें कि हमने अभी आ, हाल ही में जो है fluid mechanics का या फिर hydraulics का जो फर्स्ट चैप्टर है fluid and properties of fluid, या फिर कह सकते हैं इंट्रोडक्शन ऑन आपका fluid mechanics, और या फिर आप कह सकते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड का जो चैप्टर है हमने उसको कंप्लीट कर लिया। उसकी वीडियोज़ अगर आपने अपनी नहीं देखी, उन लेक्चर्स को आपने अभी तक अगर अटेंड नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है उसके सभी लेक्चर्स के लिंक आपको मिल जाएंगे। हमने हर एक लेक्चर में टॉपिक जो भी कवर किए हैं साथ में उनके एमसीक्यूज़ क्वेश्चंस भी हमने दिए हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं एग्ज़ाम की प्रिपरेशंस को लेकर के। ओके, तो आज हम जो है नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं fluid mechanics का, या फिर कह सकते हैं आप hydraulics का, जो कि आपके सामने स्क्रीन पर है, जिसका नाम है pressure and its measurement. और ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, किसी भी टेक्निकल एग्जाम को आप ले लीजिए, चाहे आप डीआरडीओ ले लीजिए, आप D R D M R C ले लीजिए, रेलवे ले लीजिए, या फिर कोई पीएसयू लेवल कंपनीज का आप टेक्निकल इंटरव्यू ले लीजिए, या फिर टेक्निकल रिटन टेस्ट ले लीजिए, या फिर जो है आप किसी भी आप गवर्नमेंट एग्जाम की preparation आप कर रहे हैं, ये चैप्टर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका हर एक एग्ज़ाम को लेकर के। और जैसे कि ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR का जो एग्ज़ाम है उसमें भी pressure and its measurement का चैप्टर है hydraulics का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चंस जो हैं आते हैं आपके एग्ज़ाम्स में। तो चलिए आज हम pressure and its measurement का चैप्टर जो है उसको हम स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले जो है हम बात करते हैं कि pressure एक्चुअल में कहते किसे हैं। तो अगर पूछा जाए कि pressure किसे कहते हैं तो आप उसे कैसे डिफाइन करेंगे, तो हम इसे कह सकते हैं when liquid exerted pressure on the surface, या फिर कहते हैं इसमें कह सकते हैं when liquid exert force on the surface is known as pressure. जब अब कोई लिक्विड जो है किसी सरफेस के ऊपर, सपोज मान लीजिए एक आपका आ, आ, वेसल है, उसमें आपका वाटर भरा हुआ है और आपने उसमें कोई आ, लोहे का पीस जो आपने उसमें डाल दिया और वो पानी में जो है आपका डिप कर गया, तो उस केस में क्या हुआ कि उसके सरफेस पे जितना भी pressure पड़ रहा है लिक्विड का, तो वो क्या, या जितने भी लिक्विड की जो वेट है या जो फोर्स उस कंपोनेंट के ऊपर, इस पीस के ऊपर पड़ रही है, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे pressure. When liquid exerted force on the surface of a component is known as a pressure. तो आप मान लीजिए जो आपका कंपोनेंट है उसका जो एरिया है वो आपका ए है, और जो फोर्स है जो कि किसी आ, जो कि लिक्विड से जो है आपका कंपोनेंट की सरफेस पे लग रही है उसे हम मान लेते हैं आपका कैपिटल पी। तो हमारा इसमें जो है फार्मूला क्या बनेगा, तो small P is equal to आप ले लेंगे कैपिटल पी बटे में आपका कैपिटल ए। तो ये हो गया आपका P pressure, small P pressure ले लिया, और कैपिटल पी जो जो है हम ले लेंगे आपका force exerted on the surface, और आपका जो ए है ये आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया या फिर सरफेस का जो एरिया है ये पूरा वो एरिया है जिसके ऊपर जो है लिक्विड का pressure लग रहा है। तो ये पूरा आपका फार्मूला बन जाएगा pressure is equal to P upon A, ठीक है। तो कैपिटल पी को आप फोर्स भी कह सकते हैं, कैपिटल पी की को हमने फोर्स माना, या फिर एफ भी आप ले सकते हैं इसको, कैपिटल एफ भी आप इसको ले सकते हैं। तो ये आपका फार्मूला बनेगा आपका pressure का। मैं दोबारा फिर डिफाइन करता हूँ pressure की डेफिनेशन को। When liquid exerted force on the component और on the surface of a component is known as pressure. तो small P equal to capital P बटे में आपका ए। तो स्मॉल पी को हमने pressure से डिनोट कर लिया, कैपिटल पी को हमने फोर्स मान लिया, फिर एफ भी मान सकते हैं आप यहाँ पर, और जो ए है आपका वो हो गया आपका सरफेस, जिस जितने सरफेस पे जो आपका वो pressure या फोर्स जो है लग रहा है। तो ये प्रॉपर डेफिनेशन बनेगी आपका pressure की। ओके, अब बात आती है कि जो SI unit है वो क्या होती है। अगर हम बात करें pressure की, जो SI unit होती है वो होती है आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आपको याद रखना हमेशा SI unit of pressure जो है वो होती है आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब हम बात कर लेते हैं आपका सी जी एस यूनिट। जो सी जी एस यूनिट है वो क्या होती है, अगर हम सी जी एस यूनिट की बात करें तो वो हमारी होती है आपका डाइन बटे में आपका इसमें आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये आपका सी जी एस यूनिट है आपका pressure की। ओके, चलिए अब आगे चलते हैं कि आपका जो pressure है वो कितने टाइप्स के होते हैं। तो अगर हम देखें pressure जो आपके चार टाइप्स के होते हैं, पांच टाइप के होते हैं। एटमॉस्फेरिक pressure हो गया, गेज pressure हो गया, वैक्यूम pressure हो गया, एब्सोल्यूट pressure हो गया, डिफरेंशियल pressure हो गया, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एब्सोल्यूट pressure की। एटमॉस्फेरिक pressure ले लेते हैं पहले हम, जो हमारा एटमॉस्फेरिक pressure है पहले हम उसको ले लेते हैं। तो एटमॉस्फेरिक pressure जो होता है वो क्या होता है, the pressure exerted by the atmospheric air. मैं डिफाइन कर रहा हूँ एटमॉस्फेरिक pressure किसे कहते हैं। तो एटमॉस्फेरिक pressure जो है वो क्या रहता है हमारा था, the pressure exerted by the atmospheric air on all the surface in contact with it, it is known as atmospheric pressure. कहने का मतलब है कि सपोज एग्जांपल के तौर पे अगर मैं आपको बोलूँ कोई लकड़ी का टुकड़ा है या लोहे का पीस है, वो आपका जो है एटमॉस्फेयर में रखा हुआ है और उसके ऊपर जो है जो एटमॉस्फेरिक एयर का जो pressure पड़ रहा है वो हमारा कहलाएगा एटमॉस्फेरिक pressure. तो वही बात यहाँ पर कही गई है, the pressure exerted by the atmospheric air on all the surface और इन कॉन्टेक्ट विद इट, और जो सरफेस के कॉन्टेक्ट में आ रही है और उसके ऊपर जो कम्प्लीटली एटमॉस्फेयर का जो pressure पड़ रहा है उसे हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक pressure. ओके, और एटमॉस्फेरिक pressure की जो वैल्यू है वो है होती है आपका P is equal to, आप उसको लेंगे one point zero one three into ten की power five newton per metre square, SI unit में, ठीक है ना, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये स्टैंडर्ड वैल्यू है एटमॉस्फेरिक pressure की, ये आपको याद रखनी है, ठीक है ना। और अगर ऐसे दे दिया जाए hundred kilo newton per metre square के केस में जो आपका कितना हुआ pressure, वो कहलाएगा आपका वन बार, ठीक है, क्या कहलाएगा hundred kilo newton per metre square equal to one bar, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है स्टैंडर्ड वैल्यू को। तो ये हुई प्रॉपर डेफिनेशन आपका एटमॉस्फेरिक pressure की। मैं फिर डिफाइन कर देता हूँ। एटमॉस्फेरिक pressure जो होता है आपका वो कहलाता है the pressure exerted by the atmospheric air on all the surface in contact with it, it is known as atmospheric pressure, ठीक है। अब दूसरा आता है आपका गेज pressure, सेकंड आता है आपका, सेकंड नंबर पे आता है आपका गेज pressure. गेज pressure क्या होता है? गेज pressure की जो डेफिनेशन है वो कहलाती है आपका the pressure measured by the gauge, measured by the gauge above the atmospheric pressure is known as gauge pressure. तो कह रहे हैं वो pressure जो कि गेज के द्वारा मेजर किया जाता है और उसका जो स्टार्टिंग लेवल होता है वो होता है above the atmospheric pressure. Atmospheric pressure के जो लास्ट पैरामीटर उससे ऊपर के pressure को अगर मेजर किया जाता है with the help of the gauge, वो कहलाता है हमारा गेज pressure. उसको हम पॉजिटिव गेज pressure भी बोलते हैं। आपको ध्यान रखना जो जो बातें बता रहा हूँ, ये सारी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता रहा हूँ, उसको हम पॉजिटिव गेज pressure भी बोलते हैं। ओके, तो मैं दोबारा फिर डिफाइन कर देता हूँ। The pressure measured by the gauge above the atmospheric pressure is known as gauge pressure और पॉजिटिव गेज pressure. चलिए उसके बाद थर्ड हम ले लेते हैं, इनको कैसे निकालना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब आता है आपका वैक्यूम pressure, ठीक है ना। आपका वैक्यूम pressure क्या होता है? वैक्यूम pressure की अगर बात की जाए, the pressure measured और recorded below the atmospheric pressure, that pressure is known as vacuum pressure. वो pressure जो कि आपका या तो मेजर किया जाए या रिकॉर्ड किया जाए below the atmospheric pressure level, जो एटमॉस्फेरिक pressure लेवल है उससे अगर बिलो हम नीचे मेजर करते हैं आपका या रिकॉर्ड करते हैं, उस pressure को हम कहते हैं वैक्यूम pressure, या फिर हम इसे कह सकते हैं नेगेटिव pressure. ओके, चलिए इसके बाद जो आपका नेक्स्ट वो आता है एब्सोल्यूट pressure किसे कहते हैं। Number four, absolute pressure. Absolute pressure, absolute pressure किसे कहते हैं? The pressure measured above absolute zero. Absolute zero मतलब जो डाटम लाइन है, जो हमारी अर्थ की सरफेस है, यहाँ से जो हम मेजर करते हैं वो zero level, reference level zero मान लेते हैं, उसके ऊपर जो हम टेम्परेचर वो pressure मेजर करते हैं, सॉरी मतलब जो भाई अर्थ की जो सरफेस है इसके ऊपर जो हम टेम्परेचर वो pressure मेजर करते हैं उसे हम कहते हैं आपका एब्सोल्यूट pressure. तो the pressure measured above absolute zero और in a a complete vacuum is known as absolute pressure. Okay, and number fifth ले लेते हैं हम आपका डिफरेंशियल pressure. आपका नंबर फिफ्थ आपका जाएगा डिफरेंशियल pressure. डिफरेंशियल pressure, तो डिफरेंशियल pressure क्या होता है? When the pressure difference is measured between the two points in same और टू डिफरेंट लोकेशंस और pipelines is known as differential pressure. तो इसमें क्या रहा है कि जब हम आ, दो pressure के डिफरेंस को मेजर करते हैं, जैसे कि आपका मान लीजिए कि एक पाइप है, उसमें हमने दो अलग अलग पॉइंट पे pressure को मेजर किया, उसमें कितना डिफरेंस आ रहा है, दोनों के pressure को हमने आपस में माइनस कर लिया, तो जो निकल के आया वो हमारा डिफरेंस ऑफ pressure निकल के आ गया। या किसी दो लोकेशन पे हमने चेक किया तो वहाँ पर जो pressure का डिफरेंस आ रहा है माइनस करने के बाद एक दूसरे में से जो निकल के हमारा pressure डिफरेंस निकल के आ गया, तो उसे हम कहते हैं डिफरेंस pressure या फिर डिफरेंशियल pressure. ओके, चलिए आप कैलकुलेट करते हैं atmospheric pressure, gauge pressure, vacuum pressure, absolute pressure, differential pressure, ठीक है ना। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको जो डायग्राम में जो दिखाया गया है कि ये हमारा जो है डाटम है, अर्थ की सरफेस है, ठीक है ना, ये हमारी अर्थ की सरफेस है, तो यहाँ पर जो pressure होगा वो हमारा ज़ीरो होगा, ठीक है ना। और जो ग्रीन वाली लाइन दिखाई दे रही है ये हमारी है एटमॉस्फेरिक pressure की लाइन, ठीक है ना। और ये जो है हमारा ये गेज pressure है, एटमॉस्फेरिक pressure से ऊपर हमारा गेज pressure है, और जो हमारा एब्सोल्यूट ये एटमॉस्फेरिक सॉरी एटमॉस्फेरिक pressure से ऊपर हमारा गेज pressure है, और एब्सोल्यूट pressure से ऊपर हमारा जो है वो हमारा वैक्यूम pressure है, ठीक है ना। और हमारा जो अर्थ की सरफेस है वहाँ से लेके टॉप तक जो है हमारा क्या है, ये हमारा कहलाएगा आपका absolute pressure at the point A, ठीक है ना। तो ये हमारा एब्सोल्यूट pressure कहलाएगा। अब देखिए इसमें अगर आपको आ, सबसे पहले अगर सपोज आपको गेज pressure निकालना, तो गेज pressure निकालने के लिए आप क्या करेंगे, एब्सोल्यूट pressure में से जो है आप एटमॉस्फेरिक pressure को जो है आप माइनस कर देंगे, तो आपका गेज pressure निकल के आ जाएगा, ठीक है ना। इसे हो गया आपका। अब दूसरा अगर आपको वैक्यूम pressure निकालना है तो वैक्यूम pressure निकालने के लिए आप क्या करेंगे, वैक्यूम pressure निकालने के लिए जो है आप एप्स जो आपका एटमॉस्फेरिक pressure है, एटमॉस्फेरिक pressure में से आप जो है एब्सोल्यूट pressure को माइनस कर देंगे तो आपका वैक्यूम pressure निकल के आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। और अगर आपको एब्सोल्यूट pressure निकालना है तो एब्सोल्यूट pressure को अगर आप, अ, निकालना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एटमॉस्फेरिक pressure में से आपको जो है वैक्यूम pressure माइनस करना पड़ेगा, तो आपका एब्सोल्यूट pressure निकल के आ जाएगा। ठीक है, क्लियर। और जो हमारा absolute pressure at the point A अगर हम लें तो ये कितना है, इसमें हमारे जितने pressure आपका एब्सोल्यूट pressure, वैक्यूम pressure, आपका एटमॉस्फेरिक pressure, गेज pressure सारे जुड़ जाएंगे, तो हमारा वो बन जाएगा एब्सोल्यूट, अ, pressure आपका एट द पॉइंट ए तक का जो टोटल pressure है आपका, उस, उसकी बात हो रही है आपका वहाँ तक। ठीक है ना, ये मान लीजिए ए एट द पॉइंट ए हम यहाँ बना लेते हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पर आपका जो होगा वो होगा आपका टोटल कर लेंगे सबका तो आ जाएगा आपका। तो मैंने आपको बता दिया आपको गेज pressure कैसे निकालना है। गेज pressure में आपको करना क्या है, एब्सोल्यूट में से एटमॉस्फेरिक pressure को माइनस कर देना, गेज pressure आ जाएगा आपका। और अगर आपको, अ, वैक्यूम pressure निकालना है तो वैक्यूम pressure निकालने के लिए आपको जो है क्या करना पड़ेगा, एटमॉस्फेरिक pressure में से आपको एब्सोल्यूट pressure को माइनस करना पड़ेगा, तो वैक्यूम pressure आ जाएगा। अगर आपको एब्सोल्यूट pressure निकालना है तो एटमॉस्फेरिक pressure में से आपको वैक्यूम pressure माइनस करना पड़ेगा, तो आपका जो एब्सोल्यूट pressure निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपको इसमें कैलकुलेट करना है। चलिए, मैंने अभी आप तक आपको जो जितनी भी डेफिनेशंस बताई हैं pressure की या उसकी टाइप्स की और उनको कैलकुलेट करके मैंने आपको बताया है, तो उसी के बिहाफ पे अब हम pressure के ऊपर जो एमसीक्यू क्वेश्चंस को करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, when a liquid exerted pressure on the surface is known as. जब एक लिक्विड जो है किसी सरफेस पे pressure एग्जर्ट करता है उसे हम क्या कहते हैं, वॉल्यूम कहते हैं, pressure कहते हैं, टेम्परेचर कहते हैं, वेलोसिटी कहते हैं, उसे हम pressure कहते हैं। तो right answer is B. Second question आपका, the SI unit of pressure. Pressure की जो SI unit है वो क्या होती है, newton per metre cube, newton per metre square, newton per metre की पावर फोर, या इनमें से कोई नहीं। जो SI unit की अगर हम बात कर रहे हैं तो newton per metre square SI unit होगी आपका pressure की। सेकंड थर्ड क्वेश्चन है, CGS unit of the pressure क्या है, डाइन पर मीटर स्क्वायर या फिर dyne per centimetre square, dyne per centimetre cube, या इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दीज। तो जो सीजीआई यूनिट है आपका pressure की वो होती है डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो राइट आंसर इज बी। इसके बाद आपका जो है क्वेश्चन नंबर फोर, हंड्रेड किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम क्या कहते हैं, वन बार, टू बार, थ्री बार, फोर बार, हम कहते हैं उसे वन बार। चलिए question number five, the pressure exerted by the atmospheric air on all the surface in contact with it, it is known as vacuum pressure, absolute pressure, atmospheric pressure, none of these. वो कहलाएगा आपका atmospheric pressure. Right answer is C.
Next question, the pressure measured by the gauge above the atmospheric pressure is known as. वो pressure जो कि गेज की हेल्प से एटमॉस्फेरिक pressure से ऊपर मेजर किया था उसे हम क्या कहते हैं? Vacuum pressure, absolute pressure, atmospheric pressure, gauge pressure. उसे हम कहते हैं गेज pressure. ये सब मैंने आपको ऊपर कोई अभी लेक्चर दिया था उसमें समझाया था मैंने आपको। इसका question number seven, the gauge pressure is known is also known as. Gauge pressure को हम क्या कह सकते हो? Negative pressure, positive gauge pressure, both A and B, none of these. तो जो हमारा गेज pressure होता है वो दोनों केसेस में होता है, पॉजिटिव गेज pressure भी होता है, नेगेटिव गेज pressure भी होता है, तो उसे हम कहते हैं पॉजिटिव गेज pressure, ठीक है ना। तो हमारा राइट आंसर इज बी. क्या कहलाएगा? पॉजिटिव के गेज pressure. जो हमारा गेज pressure होता है अबव द एटमॉस्फेरिक pressure हम उसको मेजर करते हैं तो हमेशा क्या होगा, वो पॉजिटिव गेज pressure होगा, तो बी आएगा answer. Question number eight, the pressure measured और recorded below the atmospheric pressure that pressure is known as. तो जो रिकॉर्ड किया था below the atmospheric pressure level से नीचे जो बिलो मेजर किया था उसे हम वैक्यूम pressure कहते हैं, पॉजिटिव गेज pressure कहते हैं, एटमॉस्फेरिक pressure कहते हैं या गेज pressure कहते हैं, उसे हम वैक्यूम pressure कहते हैं। तो right answer is A. Question number nine, the vacuum pressure is also known as. Vacuum pressure को दूसरे किस नाम से हम आ, आ, बोल सकते हैं आपको? Negative gauge pressure, positive gauge pressure, both A and B या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो वैक्यूम pressure होता है उसको हम नेगेटिव गेज pressure भी कहते हैं। तो right answer is A. Question number ten, the pressure measured above absolute zero और in a complete vacuum is known as vacuum pressure, absolute pressure, atmospheric pressure, gauge pressure. तो वो कहलाता है हमारा absolute pressure. Right answer is B. क्योंकि अर्थ की सरफेस से ऊपर जो pressure रहता है वो हमारा एब्सोल्यूट pressure रहता है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये मैंने आज आपको जो है pressure and its measurement का जो है टॉपिक करवाया। उसमें pressure क्या होता है, pressure कितने टाइप्स के होते हैं, pressure की SI unit क्या होती है, pressure की सीजीएस यूनिट क्या होती है, pressure के कितने टाइप्स के होते हैं, उनकी जो टाइप्स हैं जैसे आपका एटमॉस्फेरिक pressure हो गया, एब्सोल्यूट pressure हो गया, गेज pressure हो गया, वैक्यूम pressure हो गया, डिफरेंशियल pressure हो गया, उनके मैंने आपको जो है डेफिनेशन बताई, साथ में उनको डायग्राम पे उनको कैसे कैलकुलेट करते हैं वो बताया, उनके एमसी क्वेश्चन बताए। इसके साथ साथ जो है आप जो है ये कुछ ई बुक्स हैं, इनको आप ले सकते हैं अपनी प्रिपरेशन करने के लिए। ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR के एग्जाम की बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये बुक अमेजॉन पे अवेलेबल है, वो उसके ले सकते हैं। इसके साथ साथ मशीन डिज़ाइन की competitiveexams preparation की ये बुक है, जो सभी ये डिप्लोमा बीटेक के बच्चे जो हैं जिस भी competitiveexams की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो इसमें टेक्निकल उनका पेपर होना है तो उसमें मशीन डिज़ाइन से भी क्वेश्चन जरूर आएंगे, तो वो इस सब इस ई बुक को ले सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो थ्योरी ऑफ मशीन की ई बुक भी जो है आपको अमेजोन पर मिल जाएगी। जितने भी ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसमें ये जो है आपको ये बुक आपको काफ़ी हेल्प करेगी, तो इस ई बुक को भी आप ले सकते हैं, ये भी आपको अमेजोन पर मिल जाएगी। इसका जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा और भी ई बुक्स हैं तो उनके भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उन ई बुक्स को लेकर के अपनी प्रिपरेशन को और बेटर आप कर सकते हैं। तो ओके स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में आगे के टॉपिक्स को वो लेकर के। Okay, thank you.